हेलो दोस्तों, साथ आपसे कि मैं चैनल में। दोस्तों, जैसा कि सभी बच्चों को पता लग गया होगा, फ़र्स्ट सेमेस्टर के जो admit card है वो डिक्लेयर कर दिए गए हैं। फरवरी मार्च में आप सभी के एग्जाम करवाए जाने हैं और जो आपका फ़र्स्ट सेमेस्टर का admit card है वो डिक्लेयर कर दिया गया है। बीए प्रोग्राम को छोड़ के अभी बीए प्रोग्राम वाले बच्चों के जो admit card है वो डिक्लेयर नहीं किए गए हैं। क्यों नहीं किए गए हैं? क्योंकि उनके जो एग्ज़ाम है वो चार मार्च से करवाए जाने हैं और जो आपका admit card है एग्ज़ाम के चार या पाँच दिन पहले रिलीज़ किया जाता है। तो जो बीए ऑनर्स, बीकॉम प्रोग्राम और बीकॉम ऑनर्स वाले बच्चे हैं, इनके जो एग्ज़ाम है वो सत्ताईस और अट्ठाईस फरवरी से करवाए जाने हैं, इसलिए जो इनके जो admit card है वो डिक्लेयर कर दिए गए हैं। ठीक है, बीए प्रोग्राम वाले बच्चों के जो admit card है वो सत्ताईस या अट्ठाईस फरवरी के आसपास रिलीज़ कर दिए जाएंगे। जैसे ही उनके admit card आएंगे मैं वीडियो द्वारा इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड करवा दूंगा। इस वीडियो में बात करेंगे आपको एग्जाम सेंटर पर क्या क्या लेके जाना है, क्या क्या डॉक्यूमेंट आपको एग्जाम सेंटर पर लेके जाने हैं। तो नीचे आपके admit card के नीचे ही इंस्ट्रक्शंस दे रखी हैं, तो किन किन बातों का आपको ध्यान रखना है और क्या क्या लेके जाना है एग्ज़ाम सेंटर पे। ये दोस्तों सभी बच्चों के लिए, ठीक है, चाहे वो बीए प्रोग्राम वाला बच्चा हो, बीकॉम प्रोग्राम वाला बच्चा हो, सभी के लिए इंस्ट्रक्शन सेम फॉलो की जाएंगी। ठीक है, तो ये सभी बच्चे इन बातों का ध्यान देना कि क्या क्या लेके जाना है हमें एग्ज़ाम सेंटर पे। तो पहले पॉइंट में देखिए इसमें क्या बोल रखा है, ये इंस्ट्रक्शंस यहाँ पे दे रखी हैं। तो पहले पॉइंट में देख लीजिए क्या बोला गया है कि जो आपका admit card रिलीज़ हुआ है उसमें डिटेल देख लीजिए, जो आपकी डिटेल है वो सारी सही है या नहीं है। ठीक है, अपना नाम, फादर नेम, जो भी आपका एड्रेस है वो सारी चीज़ें आप लोग चेक कर लीजिए admit card पे। ठीक है, तो पहले पॉइंट में ये बता रखा है और दूसरे पॉइंट में बता रखा है कि अगर कोई गलती है admit card पे तो आप लोग सीधे SOL डिपार्टमेंट से कांटेक्ट करें, उन्हें बताएं कि ये admit card पे गलत लिखा हुआ है, मेरा नाम हो गया जैसे, ठीक है, या आपका एग्ज़ाम रोल नंबर नहीं दे रखा। अगर कोई दिक्कत है admit card पे तो आप लोग सीधा SOL विजिट करें, SOL से कांटेक्ट करें। तो ये आपको बता रखा है, ठीक है, दूसरे पॉइंट में। और तीसरे पॉइंट में बता रखा है कि आपको क्या लेके जाना है एग्ज़ाम सेंटर पे, क्या क्या डॉक्यूमेंट लेके जाना है। तो इसमें देख लीजिए बोला गया है परीक्षा में उपस्थित होने के लिए परीक्षार्थी को अपना परीक्षा प्रवेश पत्र और एक अन्य पहचान पत्र जैसे मतदान पहचान पत्र या आधार कार्ड, अन्य वैध पहचान पत्र लाना होगा। दोस्तों ये जो admit card है ये हो गया आपका परीक्षा प्रवेश पत्र, ठीक है, तो आपको ये लेके जाना है और एक पहचान पत्र या आधार कार्ड, कोई एक आईडी प्रूफ आपको लेके जाना होगा ओरिजिनल, ठीक है, ओरिजिनल आईडी प्रूफ ले जाना और अपना ये admit card लेके जाना। ये दो चीज़ें कंपलसरी हैं कि आपको लेके ही जानी है अपने एग्ज़ाम सेंटर पे। इन बातों का आपको ज़रूर ध्यान रखना है, ठीक है। एक पहचान पत्र हो गया या आधार कार्ड हो गया और आपका एक admit card, ये दो चीज़ें आपको ज़रूर लेके जानी है एग्ज़ाम सेंटर पे, तभी आपको एंट्री दी जाएगी। अब चौथे पॉइंट में देखिए, चौथे पॉइंट में क्या बता रखा है।
चौथे पॉइंट में दोस्तों यही बता रखा है, जो SOL के दिशा निर्देश हैं उन्हीं के हिसाब से आपको एग्ज़ाम में बैठने दिया जाएगा, ठीक है। जो SOL के रूल है उसी के हिसाब से आपको बैठने दिया जाएगा, आपका एग्ज़ाम है कि नहीं है, ठीक है। admit card में जो डिटेल है वो आपकी है, आपकी फ़ोटो है, ठीक है, सारी चीज़ चेक करके तो वो आपको एग्ज़ाम सेंटर पे बैठाया जाएगा, ठीक। तो वहीं पे आपको आंसर शीट भी दी जाएगी, जो आंसर शीट है आप लोग अपना आंसर लिख सकते हो, ठीक है। तो चौथे में यही नॉर्मली बोला गया है। पाँचवें पॉइंट में देख लीजिए क्या बोला गया है, परीक्षार्थी को सलाह दी जाती है कि परीक्षा प्रवेश पत्र प्राप्त होने पर तुरंत बाद अनुदेशों को ध्यान से पढ़े। जो भी अनुदेश दे रखे हैं, इंस्ट्रक्शंस दे रखी हैं, उनको ध्यान से पढ़ना है बस। ये पांचवें पॉइंट में बता रखा है। अब दोस्तों छठा पॉइंट देखिए, छठा पॉइंट मोस्ट इंपॉर्टेंट है आप सभी के लिए, ठीक है। छठे पॉइंट के ऊपर ध्यान देना, इसमें क्या बोला गया है, परीक्षार्थी को परीक्षा केंद्र में किसी भी प्रकार के इलेक्ट्रॉनिक उपकरण जैसे transistor, mobile phone, wireless set, Bluetooth device आदि को अपने साथ लाने की अनुमति नहीं दी जाती। तो इस चीज़ का आप लोग ध्यान रखना, आप लोग मोबाइल फ़ोन, वायरलेस सेट और ब्लूटूथ डिवाइस ऐसी कोई भी चीज़ SOL के एग्ज़ाम सेंटर के अंदर नहीं ले जा सकते हो, ठीक है। कोई सा भी आपका एग्ज़ाम सेंटर हो, आप लोग ये चीज़ें नहीं ले जा सकते हो एग्ज़ाम सेंटर के अंदर, तो ये बोला गया है। और अब आगे देखिए, इसमें आगे क्या बोला गया है, इसका उल्लंघन करने वाले परीक्षार्थी के विरुद्ध परीक्षा की आचार संहिता के अंतर्गत निर्धारित अनुचित साधनों के नियमों के तहत अपेक्षित कानूनी कार्रवाई की जाएगी, कानूनी कार्रवाई की जाएगी, ठीक है। तो ये छठे पॉइंट में बता रखा है, आप लोग मोबाइल फ़ोन नहीं ले जा सकते हो एग्ज़ाम सेंटर के अंदर, ठीक है। तो ये बता रखा है छठे पॉइंट में। और सातवें पॉइंट में क्या बता रखा है दोस्तों, मोबाइल फ़ोन के लिए मैं नेक्स्ट वीडियो बना दूंगा कि किस तरह से आप लोग मोबाइल फ़ोन ले जा सकते हो, ठीक है, और क्या-क्या आपको फॉलो करना होगा, मोबाइल फ़ोन किस तरह से आप लोग एग्ज़ाम सेंटर के अंदर ले जा सकते हो, क्योंकि आजकल तो नॉर्मल है मोबाइल फ़ोन, सभी बच्चे अपने पास रखते ही रखते हैं और ले जाना भी ज़रूरी होता है कई सारे बच्चों को, क्योंकि काफ़ी सा, काफ़ी सारे बच्चे ऐसे होते हैं जो दूर से आते हैं, ठीक है, तो उन लोगों को मोबाइल फ़ोन रखना ज़रूरी हो जाता है। तो आपको किस तरह से मोबाइल फ़ोन ले जाना है नेक्स्ट वीडियो में मैं आप सभी को बता देता हूँ। अब सातवें पॉइंट में देखिए क्या बता रखा है, परीक्षार्थी को सलाह दी जाती है कि वह परीक्षा प्रवेश पत्र लेमिनेट ना करवाएं, अपना जो admit card है वो लेमिनेशन मत करवाना, ठीक है, ब्लैक एंड वाइट निकलवा लेना, प्रिंट उसका वो लेके चले जाना, ठीक है, लेमिनेट मत करवाना, तो ये बता रखा है। अब दोस्तों आठवें पॉइंट में देखिए क्या बता रखा है। अब आठवें पॉइंट में देखिए बस यही बता रखा है कि जो भी आपके admit card में दिक्कत है उसे आप लोग SOL जाके ठीक करवा सकते हो। आपका नाम हो गया, अगर एग्ज़ाम रोल नंबर नहीं है, कोई भी दिक्कत है आपके admit card में तो उसे आप लोग SOL ठीक करवाने के लिए जा सकते हो और SOL वालों का ही लास्ट निर्णय माना जाएगा कि उसमें दिक्कत सही है या गलत है, वो उन्हीं का लास्ट निर्णय माना जाएगा। तो यही बता रखा है, ठीक है। admit card में लगता है कोई दिक्कत है तो आप लोग SOL विजिट कर सकते हो।
अब नौवें पॉइंट में देखिए, नौवां पॉइंट इंपॉर्टेंट है आप सभी के लिए। परीक्षा प्रारंभ होने के 30 मिनट बाद परीक्षा कक्ष में प्रवेश की अनुमति नहीं दी जाएगी। तो इसमें बोला गया है कि जैसे आपका एग्ज़ाम 9 बजे स्टार्ट है, ठीक है, और साढ़े नौ बजे तक आप लोग एग्ज़ाम सेंटर के अंदर एंट्री कर सकते हो। अगर आप लोग लेट हो जाते हो किसी कारणवश तो आप लोग साढ़े नौ बजे तक एंट्री कर सकते हो एग्ज़ाम सेंटर के अंदर। नौ बजे एग्ज़ाम स्टार्ट हो जाएगा और आप लोग साढ़े नौ बजे तक एंट्री कर सकते हो, ठीक है। कोई भी दिक्कत होती है तो आप लोग साढ़े नौ बजे तक एंट्री कर सकते हो। साढ़े नौ बजे के बाद आपको एंट्री नहीं दी जाएगी, आधे घंटे बाद एंट्री नहीं दी जाएगी। इसी तरह से इवनिंग वाले बच्चे, अगर किसी का दो बजे एग्ज़ाम स्टार्ट है तो ढाई बजे तक आपको एंट्री मिल जाएगी, ढाई बजे के बाद एंट्री नहीं मिलेगी। और दसवें पॉइंट में देखिए अब क्या बोला गया है, परीक्षार्थी को परीक्षा शुरू होने से 30 मिनट के अंतराल तक परीक्षा कक्ष छोड़ने की अनुमति नहीं दी जाएगी। जैसे आपका तीन घंटे का पेपर है तो आप लोग ढाई घंटे बाद एग्ज़ाम सेंटर छोड़ सकते हो। अगर आपका एग्ज़ाम पूरा हो गया है, ढाई घंटे पूरे हो गए हैं, तभी आप लोग एग्ज़ाम सेंटर से बाहर आ सकते हो, ठीक है। ढाई घंटे से पहले आप लोगों को बाहर नहीं भेजा जाएगा। तो ये बता रखा है दसवें पॉइंट में। दो घंटे में अगर आप लोग एग्ज़ाम ख़त्म कर देते हो, पेपर तीन घंटे का है, आपने ख़त्म दो घंटे में कर दिया, तो आपको एग्ज़ाम सेंटर के बाहर नहीं आने दिया जाएगा। ढाई घंटे होते ही तब आप लोग एग्ज़ाम सेंटर पे, एग्ज़ाम सेंटर से बाहर आ सकते हो अपनी आंसर शीट सबमिट करके। तो दसवें में ये बता रखा है। और ग्यारहवें पॉइंट में देखिए क्या बता रखा है, कृपया सुनिश्चित करें कि परीक्षा प्रवेश पत्र में परीक्षा केंद्र, परीक्षा स्थल का पूरा पता दिया गया है। जो आपका एग्ज़ाम सेंटर का पता है, एड्रेस है, वो देख लेना कि सही है या नहीं है, ठीक है। तो उस एड्रेस के हिसाब से ही आपको एग्ज़ाम सेंटर पे जाना है, तो एड्रेस देख लेना, ये बता रखा है। और बारहवें पॉइंट में क्या बता रखा है दोस्तों कि आपके पास कोई नकल नहीं होनी चाहिए, ठीक है। तो इसके लिए टीचर को अलाउ किया जाएगा कि आपकी चेकिंग की जा सके। बारहवें पॉइंट में ये बता रखा है कि अगर कोई भी ऐसी सामग्री पाई जाती है आपके पास तो आपका जो पेपर है वो तो कैंसिल होगा ही होगा, आपको बाहर भेज दिया जाएगा और आपको चेक करेंगे टीचर पूरी तरह से, ठीक है। बारहवें पॉइंट में यही बता रखा है। तो यहाँ पे देखिए दोस्तों, ये साफ साफ बोला गया है तलाशी लेने की स्वतंत्रता है, ठीक है। जो टीचर हैं वो आपकी तलाशी ले सकते हैं, अगर कोई नकल पाई गई तो आपको सीधा बाहर भेज दिया जाएगा, ठीक है। तो इसलिए खुद के दिमाग से पढ़ के जाएं। तो ये बता रखा है बारहवें पॉइंट में। अब तेरहवें पॉइंट में देखिए क्या बता रखा है दोस्तों, उत्तर पुस्तिका पर रोल नंबर लिखते समय परीक्षार्थी को सावधानी रखनी चाहिए। जो आपका रोल नंबर है उस चीज़ का ध्यान रखना, ठीक है। एग्ज़ाम रोल नंबर है जो आपका, वो ध्यान से लिखना। अगर उसमें कोई गलती पाई गई तो आपकी पूरी आंसर शीट वो चेक नहीं की जाएगी। एग्ज़ाम रोल नंबर ध्यान से लिखना आप लोग कि एग्ज़ाम रोल नंबर मेरा सही है या नहीं है। अगर एग्ज़ाम रोल नंबर सही नहीं हुआ तो आपकी कॉपी चेक होने में मुश्किल होगी और फिर बाद में आप लोग बोलोगे मुझे एबसेंट दे दिया गया या फेल कर दिया गया, ठीक है। तो आपको एग्ज़ाम रोल नंबर ध्यान से सही तरीके से लिखना है, जो आपके admit card पे दे रखा है, फ़ोटो के ऊपर जो दे रखा है वो आपका एग्ज़ाम रोल नंबर हो गया, ठीक है। तो यही बता रखा है सारा कुछ।
और फिर इसमें कुछ नहीं बता रखा है कि आपका जो भी admit card है उसे एस की साइट से डाउनलोड कर लें और आपका जो admit card है, जो परीक्षा केंद्र है, आपका एग्ज़ाम सेंटर है, वहाँ पे टीचर चेक करेगा कि हाँ इसी इसी बच्चे का admit card है या नहीं है, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें इन दोनों पॉइंट में बता रखी हैं कि आपका admit card है, आप ही हो जो एग्ज़ाम देने आए हो, कोई दूसरा तो बच्चा नहीं है। तो ये सारी चीज़ें बता रखी हैं। तो I hope आप लोग समझ गए होंगे किन किन बातों का ध्यान रखना है। अगर कोई दिक्कत या डाउट है आप लोग मेरे को Instagram पे मैसेज कर देना, फॉलो कर लेना, लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन आप सभी को मिल जाएगा। और दोस्तों चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लेना, एग्जाम में भी आप सबकी पूरी हेल्प की जाएगी, ठीक है। तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लेना, मुझे भी अच्छा लगेगा, आपके सब्सक्राइब करने से मेरा मोटिवेशन बढ़ता है बस, ठीक है। तो दोस्तों चैनल को जरूर सब्सक्राइब।